केजीएमयू के दीक्षांत समारोह में उपस्थित उत्तर प्रदेश की राज्यपाल व केजीएमयू की कुलाधिपति श्रीमती आनंदीबेन पटेल, प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री श्री सुरेश खन्ना, कुलपति lieutenant general doctor Vipin Puri, उपकुलपति प्रोफेसर विनीत शर्मा, शिक्षकगण, अधिकारीगण, अतिथिगण, अभिभावकों और विद्यार्थियों। दीक्षांत समारोह के अवसर पर सभी विद्यार्थियों, पदक विजेताओं, शिक्षकों और अभिभावकों को मेरी बहुत बहुत बधाई। आज ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों के लिए कितनी खुशी का दिन है कि आज से इनके नाम के पहले डॉक्टर शब्द जुड़ जाएगा। इसके लिए उन सभी युवा विद्यार्थियों को मेरी विशेष बधाई। केजीएमयू जैसे प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय तथा संबद्ध संस्थानों के दीक्षांत समारोह में उपस्थित आप सभी लोगों को संबोधित करते हुए मुझे हर्ष का अनुभव हो रहा है। 21वीं सदी की हमारी युवा पीढ़ी के डॉक्टर, नर्स तथा स्वास्थ्यकर्मी एक ऐसे भारत के लिए अपना योगदान करने जा रहे हैं जो विश्व समुदाय को नेतृत्व देने वाले देशों में अपनी साख को और अधिक मजबूत बनाना चाहता है। आत्मनिर्भरता तथा विश्व स्तरीय उत्कृष्टता की आकांक्षा से ओतप्रोत हमारे देश की नई पीढ़ी तथा केजीएमयू के मेधावी युवाओं के साथ आज के अवसर पर कुछ ऐतिहासिक तथ्यों को साझा करना मुझे सार्थक प्रतीत हो रहा है, क्योंकि इस संस्थान ने गंभीर चुनौतियों के बीच एक गौरवशाली परंपरा स्थापित की है। सन 1911 में केजीएमसी में शिक्षा आरंभ होने के बाद का पहला दशक इस संस्थान के लिए और पूरे देश के लिए गंभीर चुनौतियों से भरा हुआ था। पहले बैच के विद्यार्थियों ने 1916 में डिग्री हासिल की। वे सभी विद्यार्थी चिकित्सा सहायता प्रदान करने के लिए अत्यंत विषम परिस्थितियों में प्रथम विश्व युद्ध के मोर्चों पर तैनात कर दिए गए। 1918 में वैश्विक महामारी फैली, जिसे स्पेनिश फ्लू कहा जाता है। उस महामारी के कारण मरने वाले लोगों की संख्या भारत में सबसे अधिक थी। भारत की लगभग 31 करोड़ की आबादी में अनुमानतः सवा करोड़ से डेढ़ करोड़ लोग काल कवलित हुए थे, जबकि पूरे विश्व में मृतकों की संख्या लगभग पाँच करोड़ थी।
उसी समय अकाल और भुखमरी का प्रकोप भी चल रहा था। जनगणना के आंकड़ों को देखने से यह स्पष्ट होता है कि 1911 से 1921 के बीच का दशक एकमात्र ऐसा दशक है जिसमें हमारे देश की जनसंख्या में कमी दर्ज की गई। एक और तथ्य उस समय देश में हो रहे बदलाव को स्पष्ट करता है। आप सभी जानते हैं कि 1910 में सम्राट बनने से पहले किंग जॉर्ज सन 1905 में प्रिंस ऑफ वेल्स के रूप में भारत आए थे। उसी यात्रा के दौरान केजीएमसी की आधारशिला रखी गई। उस शिलान्यास का उद्देश्य प्रिंस ऑफ वेल्स की यात्रा को यादगार बनाने का था। लेकिन जब अगले प्रिंस ऑफ वेल्स 1921 में भारत आए, तब तक आज़ादी और राष्ट्रीय आंदोलन की चेतना जागृत हो चुकी थी। गांधी जी की प्रेरणा व मार्गदर्शन में देशवासियों ने हर जगह असहयोग आंदोलन के तहत प्रत्येक सरकारी समारोह के बायकॉट के संकल्प को कार्यरूप दिया। इस प्रकार देशव्यापी स्वाधीनता आंदोलन में Lucknow की भी महत्वपूर्ण भागीदारी रही। आप सबकी यूनिवर्सिटी के परिसर में स्थित गांधी मेमोरियल और संबद्ध चिकित्सालय, Kasturba chest hospital, Sardar Patel boys hostel, Kalam centre और Atal Bihari Vajpayee scientific convention centre हमारे राष्ट्र निर्माताओं के आदर्शों की याद दिलाते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आपने अपने लिए जिस नोबल प्रोफेशन को चुना है उसका महत्व केवल जीविकोपार्जन तथा व्यक्तिगत उन्नति के लिए नहीं है। आपने मानव सेवा का मार्ग चुना है। हमारे देश में डॉक्टर को भगवान का दर्जा दिया जाता है। आप सब युवा डॉक्टर यह हमेशा याद रखें कि मरीज केवल मेडिकल केसेस नहीं होते हैं, वे संवेदनशील मनुष्य होते हैं जो पीड़ा, परेशानी, तनाव और आशंका की स्थिति में आपके पास आते हैं। अतः मरीज की देखभाल करने वाले डॉक्टर और नर्स में कॉम्पिटेंस और कंपैशन दोनों का होना बहुत ज़रूरी है। सक्षम व संवेदनशील डॉक्टर व नर्स मरीजों का विश्वास जीत पाते हैं। मरीजों का यह विश्वास और आस्था ही उनके उपचार का आधार है। मरीजों का, विशेषकर गरीब तबके के मरीजों का ध्यान रखना आप सबका सर्वोपरि कर्तव्य है।
प्रोफेशनल एजुकेशन के क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी को समाज में हो रहे बदलाव एवं विकास का प्रतिबिंब माना जा सकता है। मुझे KGMU के पहले बैच के विद्यार्थियों की सूची दिखाई गई। 31 विद्यार्थियों की उस सूची में मात्र दो छात्राएं थीं। मुझे यह जानकर प्रसन्नता हुई है कि आज के दीक्षांत समारोह में कुल 44 पदक विजेताओं में से 21 बेटियां हैं, जो लगभग 50% है। मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी ऐसी बेटियां 21वीं सदी के समावेशी भारत का निर्माण करने में अपना विशेष योगदान देंगी। 21वीं शताब्दी की स्वास्थ्य सेवाओं में कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और चिकित्सकों की व्यक्तिगत प्रतिभा के समन्वय का उपयोग करने के विश्वव्यापी प्रयास चल रहे हैं। Big data, artificial intelligence, robotics, information technology तथा कनेक्टिविटी के साथ बायोसाइंसेस के समुचित समन्वय से स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव आ रहे हैं। अट्ठावन स्पेशलिटीज़ से युक्त इस यूनिवर्सिटी में प्राइमरी डेटा पर आधारित इंटरडिसिप्लिनरी तथा मल्टीडिसिप्लिनरी रिसर्च की अपार संभावनाएं हैं। KGMU जैसे अग्रणी संस्थान में ओरिजिनल रिसर्च पर भी उच्च स्तरीय कार्यक्रम चलते रहने चाहिए। युवा विद्यार्थियों में आरंभ से ही शोध की मानसिकता विकसित की जानी चाहिए। देवियों और सज्जनों, सन 2020 के दौरान पूरी दुनिया के लोग वैश्विक महामारी कोविड का सामना करते रहे। हमारे देश की आबादी विशाल और घनी होने के कारण ये चुनौती हम सबके लिए और भी गंभीर हो सकती थी, लेकिन केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा समय रहते उचित कदम उठाए जाने से इस महामारी पर यथासंभव नियंत्रण रखा जा सका है। देश की सबसे बड़ी आबादी वाले राज्य उत्तर प्रदेश में कोविड की जांच, चिकित्सा और रोकथाम के लिए KGMU ने भी असाधारण योगदान दिया है। मुझे बताया गया है कि केवल KGMU में ही अब तक लगभग 9 लाख सैंपल की टेस्टिंग की जा चुकी है। KGMU जैसे सार्वजनिक अस्पतालों ने Covid-19 का सामना करने में अग्रणी भूमिका निभाई है। इन असाधारण प्रयासों के बल पर ही घनी आबादी तथा सीमित आय जैसी परिस्थितियों से जूझते करोड़ों देशवासी कोविड की चुनौतियों का सामना कर पा रहे हैं। मैं सभी देशवासियों की ओर से KGMU जैसे सार्वजनिक स्वास्थ्य संस्थानों के डॉक्टरों, नर्सों तथा अन्य स्वास्थ्य कर्मियों को विशेष धन्यवाद देता हूं, जो कोरोना का सामना करने में अग्रिम पंक्ति के योद्धा रहे हैं।
इन कोरोना योद्धाओं की जितनी भी सराहना की जाए वह कम है। इस युद्ध में अनेक कोरोना वॉरियर्स ने अपनी जान गंवाई है। हमारा देश इन बलिदानियों का सदैव ऋणी रहेगा। KGMU के पूर्व छात्र पिछले कई दशकों से देश विदेश के शीर्षस्थ चिकित्सा संस्थानों के उच्चतम पदों को सुशोभित करते हुए अपना उल्लेखनीय योगदान देते रहे हैं। इस संस्थान में शिक्षित डॉक्टरों ने भारत में मेडिकल एजुकेशन को प्रभावी नेतृत्व दिया है। KGMU से शिक्षा प्राप्त करने के बाद चिकित्सा व समाज सेवा के क्षेत्र में अपनी विशेष पहचान बनाने वाले डॉक्टरों ने प्रभावशाली उपलब्धियां दर्ज की हैं। उनमें एक पद्म विभूषण, छः पद्म भूषण, 28 पद्मश्री और 45 बीसी राय अवार्ड से सम्मानित डॉक्टर भी शामिल हैं। आज एक जानकारी आप सबके साथ साझा करते हुए मुझे खुशी हो रही है। मेरे स्वास्थ्य की देखभाल के साथ साथ Rashtrapati Bhavan परिवार के स्वास्थ्य की प्रमुख जिम्मेदारी भी आपके ही संस्थान के एक पूर्व छात्र के सक्षम हाथों में है। मुझे पूरा विश्वास है कि KGMU के डॉक्टरों की नई पीढ़ी भी अपने संस्थान की गौरवशाली परंपरा को आगे बढ़ाती रहेगी। मुझे बताया गया है कि लगभग साढ़े बारह हज़ार सदस्यों का जॉर्जियन एलुमनाई एसोसिएशन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सक्रिय है। मेरा सुझाव है कि इस एसोसिएशन द्वारा एक नॉलेज पोर्टल स्थापित किया जाए। इस पोर्टल पर देश विदेश में कार्यरत सभी जॉर्जियन अपनी विशेष जानकारी और अनुभव साझा करें। यह जानकारी उनके द्वारा प्रयुक्त चिकित्सा पद्धति, रिसर्च वर्क, जटिल केस के ट्रीटमेंट अथवा स्वास्थ्य सेवा को और अधिक प्रभावी बनाने से जुड़े किसी भी विषय पर हो सकती है। इस विश्वव्यापी आदान प्रदान से जॉर्जियन परिवार के सभी सदस्य, विशेषकर युवा सदस्य लाभान्वित होंगे। साथ ही इस ज्ञान का उपयोग अन्यत्र भी किया जा सकेगा। देवियों और सज्जनों, मुझे यह जानकर बहुत प्रसन्नता हुई कि केंद्र सरकार द्वारा शुरू किए गए उन्नत भारत अभियान के तहत KGMU ने 10 गांवों को अपनाया है तथा उन गांवों में स्वास्थ्य संबंधी गतिविधियों के प्रसार के लिए प्रतिबद्धता व्यक्त की है। मैं राज्यपालों के वार्षिक सम्मेलन में भी यह आग्रह करता रहा हूँ कि कुलाधिपति के रूप में सभी राज्यपाल शिक्षण संस्थानों से यूनिवर्सिटी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का निर्वहन कराएं। KGMU द्वारा उन्नत भारत अभियान से जुड़ने के लिए मैं कुलाधिपति श्रीमती आनंदीबेन पटेल तथा यूनिवर्सिटी की टीम को बधाई देता हूँ।
देवी और सज्जनों, गंभीर बीमारी का इलाज कराने के लिए अनेक देशों से लोग भारत आते हैं, क्योंकि उन्हें कम खर्च पर विश्व स्तर का उपचार प्राप्त हो जाता है। मुझे विश्वास है कि नई और पुरानी पीढ़ियों के सभी डॉक्टर मिलकर देश में स्वास्थ्य और चिकित्सा के क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव ला सकते हैं। हमारे देश के डॉक्टरों और नर्सों की प्रतिभा व सेवा भावना की साख पूरी दुनिया में है। एक आकलन के अनुसार अमेरिका में हर सातवां डॉक्टर भारतीय मूल का है और अमेरिका के निवासी भारतीय डॉक्टरों पर बहुत भरोसा करते हैं। अन्य कई विकसित देशों में भी भारत के डॉक्टरों को ऐसा ही सम्मान प्राप्त होता है। भारत के डॉक्टरों की इस प्रतिभा का उपयोग अपने देश में भी और अधिक प्रभावी तरीके से होना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि हमारे देश का हेल्थ केयर सेक्टर ऐसा बने जिससे कि पूरे विश्व में क्योर इन इंडिया एक मुहावरा बन जाए। मैं एक बार फिर सभी विद्यार्थियों, शिक्षकों, अभिभावकों और इस दीक्षांत समारोह के आयोजन से जुड़े सभी लोगों को बधाई देता हूं तथा सभी विद्यार्थियों के उज्जवल भविष्य की मंगल कामना करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।